हाँ जी तो लास्ट वीडियो में हमने wave optics का कुछ इंट्रो देखा था। आज हमको क्या करना है, क्योंकि हमें हाइगेन थ्योरी को डिटेल में पढ़ना है। और मैंने आपको बताया था हाइगेन थ्योरी में हाइगेन ने क्या बोला था? हाइगेन कहता लाइट वेव की फॉर्म में आगे जाती है। और उस टाइम पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के बारे में पता नहीं था तो वो बोला इस यूनिवर्स में एक एथर नाम का मीडियम होता है जो कि पूरे यूनिवर्स में फैला हुआ है, वो किसी भी मटेरियल के अंदर जा सकता है, मटेरियल से बाहर निकल सकता है निकल सकता है। बहुत लाइट वेट होता है और इंटरेक्ट करता ही नहीं है वो। तो अब उसको समझने से पहले हमें एक डेफिनेशन पता होनी चाहिए और इसके कुछ टाइप्स पता होने चाहिए, जिसको इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं which is wave front अब ये वेव फ्रंट क्या होता है? देखो वेव फ्रंट क्या होता है? पहले इसकी डेफिनेशन सुनना सुनना फिर समझ आएगा। देखो, जैसे ये कोई लाइट सोर्स है, ये कोई लाइट सोर्स है, ठीक है, जो लाइट एमिट कर रहा है, चारों डायरेक्शंस में वेव निकाल रहा है, ठीक है। तो लाइट सोर्स से हम क्या बोले, लाइट सोर्स से सेम डिस्टेंस पे अगर मैं एक बोलूं कि लाइट सोर्स से, पहले डेफिनेशन सुनो, लाइट सोर्स से सेम डिस्टेंस पे जो पॉइंट्स अवेलेबल हैं उन सभी की लोकस को हम क्या बोलते हैं, वेव फ्रंट बोलते हैं, प्रोवाइडेड कि वो सभी पार्टिकल्स सेम फेज में वाइब्रेट कर रहे हो। क्या बोल रहा हूं मैं? लोकस, वेव फ्रंट क्या होती है? लोकस ऑफ पार्टिकल होती है जो लाइट सोर्स से सेम डिस्टेंस पे होते हैं और सभी सेम फेज में वाइब्रेट कर रहे होते हैं। जैसे देखो ये लाइट सोर्स है, ये लाइट सोर्स है, इससे मैंने क्या किया, एक लोकस ऑफ पार्टिकल ले लिया, ठीक है। ये जैसे पार्टिकल्स ही पार्टिकल्स हैं, ये एक पार्टिकल्स का लोकस ले लिया मैंने, ये स्पेयर स्पेरिकल है, ठीक है, ठीक है, ये होगा लोकस ऑफ पार्टिकल। और सपोज सभी पार्टिकल सेम फेज में वाइब्रेट करें, मतलब ये पार्टिकल बाहर की तरफ वाइब्रेट करे तो ये भी बाहर, ये भी बाहर, ये भी बाहर, ये भी बाहर जा रहा है, ये भी बाहर जा रहा है, ऐसे सारे बाहर जा रहे हैं। तो ये जो लोकस ऑफ पार्टिकल्स है, ये जो सभी पार्टिकल्स का पाथ है, लोकस ऑफ पार्टिकल्स है, पाथ तो नहीं बोलेंगे, लोकस ऑफ पार्टिकल बोलेंगे, इनको हम वेव फ्रंट बोल सकते हैं, ठीक है, वेव फ्रंट बोल सकते हैं। तो दोबारा डेफिनेशन बता रहा हूं, वेव फ्रंट क्या होता है, लाइट सोर्स, वेव फ्रंट क्या होता है, वेव फ्रंट होता है लोकस ऑफ पार्टिकल जो लाइट सोर्स से सेम डिस्टेंस पे होते हैं और सभी के सभी पार्टिकल सेम फेज में वाइब्रेट कर रहे होते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, वेव फ्रंट। ठीक है, थोड़ी सी अटपटी सी डेफिनेशन है, लेकिन दो बार पढ़ोगे तो समझ आ जाएगी। तो ये हो गया वेव फ्रंट। अब ये वेव फ्रंट बनती कैसे? देखो उस टाइम पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव तो थी नहीं, लाइट को एक ऑर्डिनरी वेव की तरह माना जाता था, तो वेव मीडियम में से प्रोपिगेट होती थी।
तो जब कोई भी वेव मीडियम में से प्रोपिगेट होती है तो मीडियम के पार्टिकल्स को डिस्टर्ब करती जाती है। मीडियम के पार्टिकल्स वाइब्रेट करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है? तो इसलिए हम हमने यहाँ पर वाइब्रेशंस ऑफ़ पार्टिकल को इसमें इंक्लूड किया है, ठीक है? लोकस ऑफ़ पार्टिकल जो लाइट सोर्स से सेम डिस्टेंस पे हो और सभी पार्टिकल्स उस लोकस ऑफ़ पार्टिकल के सभी पार्टिकल सेम फ़ेज़ में वाइब्रेट कर रहे हो, उसको वेव फ्रंट कहते हैं। अब इसके थ्री टाइप्स होते हैं। पहला होता है spherical wave front. Spherical wave front कब बनेगी? जब लाइट सोर्स पॉइंट साइज़ का हो तो उससे जो वेव्स निकलती हैं, उससे जो वेव फ्रंट्स निकलती हैं, वेव फ्रंट्स बोलेंगे, उसको हम क्या बोलेंगे? Spherical wave fronts. Sphericals wave fronts, जैसे ये आपको बना हुआ है। और एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, वेव फ्रंट के ऊपर परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो हम लाइन बनाते हैं वो हमको क्या बताती है? उस पॉइंट पे लाइट रे की डायरेक्शन। जैसे इस पॉइंट पे परपेंडिकुलर क्या होगा, ये वाइब्रेशंस भी अंदर भी हो सकते हैं, बाहर भी हो सकते हैं, लेकिन ये ये बना जैसे ये परपेंडिकुलर होने को क्या बता रहा है कि ये जो लाइट रे यहाँ पे इस डायरेक्शन में जा रही है, ठीक है। यहाँ पे बनाऊँगा तो यहाँ वाली लाइट रे इस डायरेक्शन में जा रही है। इस पार्टिकल के वाइब्रेशन भी इसी पे थे, पार्टिकल अंदर की तरफ़ भी वाइब्रेट करता हो सकता है, क्योंकि पार्टिकल के वाइब्रेशन तो ऐसे ऐसे होते हैं, लेकिन वेव ऐसे ही जाएगी, वेव ऐसे ही जाएगी, ठीक है। तो वेव फ्रंट के ऊपर किसी पॉइंट पे अगर आप परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे तो वो परपेंडिकुलर उस पॉइंट पे हमको रे की, लाइट रे की डायरेक्शन को बताता है। स्पेरिकल वेव फ्रंट हो गया, पॉइंट साइज़ वाला सोर्स जनरेट करता है। दूसरा होता है, दूसरा होता है सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट। अब सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट कौन सा होगा कि अगर लाइट सोर्स क्या हो, एक रोड की फॉर्म में हो, जैसे अपनी ट्यूबलाइट एक रोड की फॉर्म में हो, तो उससे जो लाइट रेज निकलेंगी, उससे जो लाइट रेज नहीं बोलेंगे, उससे जो वेव फ्रंट्स निकलेंगे उसको हम क्या बोलेंगे? सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट्स। एग्जाम्पल होगा ट्यूबलाइट। अब इन दोनों का पहले रिप्रेजेंटेशन देख लो, फिर तीसरे को देखो कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। देखो जो अपनी देखो जैसे ये मैं इस पहले स्पेरिकल को बना रहा हूँ, ये लाइट सोर्स हो गया, ये इसकी एक वेव फ्रंट बना दी, ठीक है, ये एक वेव फ्रंट बना दी, और ऐसे करके इसको रिप्रेजेंट करेंगे। ये रिप्रेजेंटेशन होगा स्फेरिकल वेव फ्रंट का। ये एरो क्या दिखा रहे हैं? एरो दिखा रहे हैं कि लाइट रे इस डायरेक्शन में इधर प्रोपिगेट प्रोपिगेट करिए, इस इधर, इसमें, इधर, इसमें, इधर, इसमें, इधर, इसमें, और ये जो स्फेयर है ये क्या चीज है? स्फेरिकल वेव फ्रंट। ये अपना लाइट सोर्स, ये पूरा लिख लेना। और सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट को कैसे हम रिप्रेजेंट करेंगे? देखो इसमें पहले मैंने क्या किया, ये एक रोड बनाई, लाइट सोर्स बनाया, ठीक है, लाइट सोर्स बनाया। इससे क्या निकल रही है? ये एक सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट निकल रही है, ये एक सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट निकल रही है जो आगे की तरफ बढ़ती जा रही है, ठीक है, सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट निकल रही है इस पॉइंट से, ठीक है। तो लाइट सभी डायरेक्शन में जाएगी, लाइट सोर्स से, तो इधर भी जा रही है, इधर भी जा रही है, इधर भी जा रही है, इधर भी जा रही है। थ्री डी में सोचने की कोशिश करो, ट्यूबलाइट को सोचो, ऐसे ही तो जाती है। और इधर भी, इधर भी जा रही है, इधर भी जा रही है, इधर भी जा रही है। तो थ्री डी को टू डी में तो ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे हम, ठीक है। जैसे ये पेन है, इससे लाइट निकलेगी तो कैसे जाएगी, जैसे ये पेन को ऐसे जाएगी, ऐसे करके ऐसे, बीच में पेन कंसीडर करो तो लाइट रे ऐसे निकलेगी, ऐसे सभी डायरेक्शंस में ऐसे जाएगी। तो इसको क्या लिख दूंगा मैं, सिलेंड्रिकल, ये क्या होगा, इसको क्या बोलूंगा, लाइट सोर्स, और इसको क्या बोलूंगा, सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट, ठीक है। और एरो क्या रिप्रेजेंट करें, वही रे की डायरेक्शन। थर्ड होती है, थर्ड होती है, ऐसे, पहली होगी स्फेरिकल, दूसरी होगी अपनी सिलेंड्रिकल, थर्ड होती है plane wave front. Plane wave front क्या होती है कि अगर हम स्फेरिकल लाइट सोर्स या फिर सिलेंड्रिकल लाइट सोर्स इससे बहुत दूर खड़े हो, ठीक है, बहुत ज्यादा डिस्टेंस पे हो, मतलब कोई point spherical light source, sorry point light source से या फिर प्लेन लाइट सोर्स से बहुत दूर है, तो तब तक वहां तक पहुंचते पहुंचते तो वेव फ्रंट बहुत बड़ी हो जाएगी। इसको देखो बना के दिखाता हूं। जैसे ये अपना पॉइंट लाइट सोर्स है, इसकी यहां पे वेव फ्रंट ये होगी, अगले वाली ये होगी, तो जो बहुत दूर होगी वो और बड़ी होती जाएगी, और बड़ी होती जाएगी, और बड़ी होती जाएगी। एक बहुत दूर पॉइंट है, वहां तक पहुंचेगी तो ये क्या हो जाएगा, ऐसे ऐसी कुछ हो जाएगी। तो अगर मैं क्या बोलूं, इस बड़ी वेव फ्रंट का एक छोटा सा पार्ट कंसीडर करूं तो वो मुझे कैसे दिखेगा, एक प्लेन की तरह दिखेगा। वैसे ही सिलेंड्रिकल में भी ऐसे होगा, सिलेंड्रिकल में भी ऐसे होगा। ये एक छोटी सी निकली, ये एक छोटी सी निकली, और बहुत दूर जाती जाती ये क्या हो जाएगी, बहुत ही ज्यादा बड़ी हो जाएगी, बहुत ही ज्यादा बड़ी हो जाएगी। तो बहुत दूर वाले पॉइंट के लिए अगर इसका छोटा सा पार्ट लिया जाए तो वो कैसे दिखेगा, प्लेन दिखेगा। तो हम क्या बोल सकते हैं, हम ये बोल सकते हैं कि अगर हम क्या बोलें कि अगर क्या नाम स्फेरिकल वेव फ्रंट या फिर plane, sorry spherical wave front and cylindrical wave front, इनका साइज बहुत बड़ा हो जाए, इनका साइज बहुत बड़ा हो जाए, तो इन वेव फ्रंट्स के छोटे से पार्ट को हम क्या बोल सकते हैं, छोटे से पार्ट को हम क्या बोल सकते हैं, प्लेन वेव फ्रंट बोल सकते हैं। और आपको पता ही है साइज बड़ा कब होगा, जब इन लाइट सोर्स से हम बहुत दूर चले जाएंगे। तो इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, इसको हम यहाँ पे बना रहा हूं, ये ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे प्लेन वेव फ्रंट को। ये ऐसे रिप्रेजेंट, ऐसे बनाया, ठीक है। वेव कैसे जा रही है, ऐसे, यहाँ पे ऐसे, यहाँ पे ऐसे, यहाँ पे ऐसे, और पीछे से भी यहाँ पे ऐसे आ रही है। तो ये रिप्रेजेंटेशन, रिप्रेजेंटेशन होता है ये वाला, इतना इतना देखो, ये किसका रिप्रेजेंटेशन होता है, प्लेन वेव फ्रंट का। तो नेक्स्ट क्लास में हाइगेन थ्योरी को स्टार्ट करेंगे, तो तब तक ये नोट्स कंप्लीट कर लेना।